Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta.
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Shahrukh Khan की फ़िल्म ZERO के बारे में, 21 दिसंबर को शुक्रवार के दिन पर्दे पर रिलीज किया जाएगा।
जिसे बड़े
आपको बता दूं कि Shahrukh Khan की फ़िल्म ZERO से सिर्फ फ़िल्म के मेकर्स को ही नहीं बल्कि फैंस और बॉक्स ऑफिस को भी काफी उम्मीदें हैं। इस फ़िल्म के ट्रेलर को हर तरफ काफी अच्छी रिस्पांस मिली है और इसी के साथ जानकार ये उम्मीद लगा रहे हैं कि फ़िल्म इस साल के ब्लॉकबस्टर फ़िल्मों के लिस्ट में शामिल हो। जानकारों के मुताबिक फ़िल्म अपने पहले वीकेंड पर 75 से 90 करोड़ की कमाई कर सकती है। वहीं कुछ ट्रेड एक्सपर्ट इस फ़िल्म के रिलीज से पहले ही फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर घोषित कर दिया है। वहीं दोस्तों, दूसरी तरफ खबरें आ रही है कि इस फ़िल्म को साउथ इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया जा रहा है। ऐसे में फ़िल्म के मेकर्स फ़िल्म के कलेक्शन को बढ़ाने का कोई मौका नहीं गंवाना चाहते। वहीं Shahrukh Khan भी धुआंधार प्रमोशन कर रहे हैं। दोस्तों, हमारे पास आए रिपोर्ट्स के अनुसार ZERO फ़िल्म की शूटिंग के कुछ अंश अमेरिका के स्पेस एजेंसी नासा में किए गए हैं। इस फ़िल्म के क्लाइमैक्स की शूटिंग नासा में ही किए गए हैं।
टिंग
खबरों के मुताबिक इस फ़िल्म की शूटिंग नासा में करीब 45 दिनों तक चली थी, लेकिन नासा के प्रोटोकॉल्स और सुरक्षा के लिहाज से फ़िल्म में कुछ ही शॉट्स को दर्शाया गया है। आपको बता दूं कि इस फ़िल्म में Shahrukh Khan के अलावा Anushka sharma, katrina kaif भी हैं। वहीं Shahrukh Khan इस फ़िल्म में बौने का रोल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। फ़िल्म में Anushka sharma एक तरह की बीमारी से पीड़ित होती हैं, उनका रोल आफिया का है। वहीं इस फ़िल्म में katrina Kaif एक स्टार बबीता के रोल में है, जो कि एक शराबी होती है। वहीं इस फ़िल्म को डायरेक्ट किए हैं Aanand L Rai ने। जैसा कि दोस्तों इस फ़िल्म को 21 दिसंबर को रिलीज किया जा रहा है, तो आपके हिसाब से क्या ये फ़िल्म 300 करोड़ के Club में शामिल हो सकता है या नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और हमारा ये न्यूज अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें।
Subscribe my channel and press the bell icon.